दोस्तों, पितृपक्ष को लेकर शास्त्रों में कुछ नियम बताए गए हैं। पितरों का श्राद्ध करने में किन नियमों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके द्वारा किया गया श्राद्ध कर्म खाली न जाए और पितर भी आपसे प्रसन्न हो। दोस्तों, इस बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। पितृपक्ष ऑलरेडी प्रारंभ हो चुका है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में पितृगण देवलोक से पृथ्वीलोक पर आते हैं, अपनी संतान को सुखी संपन्न रहने का आशीर्वाद देकर पितर अमावस्या के दिन वापस देवलोक लौट जाते हैं। पूर्णिमा से अमावस्या की अवधि को पितृपक्ष कहते हैं। इन पंद्रह दिनों में लोग अपने पूर्वजों को याद करते हैं और तिथि के हिसाब से उनका श्राद्ध कर्म करते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में श्राद्ध कर्म को लेकर कुछ खास नियम बताए गए हैं जिनका पालन करना जरूरी है। श्राद्ध कर्म में गाय का घी, दूध, दही का ही इस्तेमाल करना चाहिए। ध्यान रखें कि गाय को बछड़ा हुए दस दिन से अधिक समय हो चुका हो। दस दिन के अंदर बछड़े को जन्म देने वाली गाय के दूध का उपयोग श्राद्ध कर्म में वर्जित बताया गया है, इस बात का ख्याल रखें। लेकिन दोस्तों, जो लोग पैकेट का दूध इस्तेमाल करते हैं उन्हें एटलीस्ट गाय के दूध का जो दूध रहता है वो इस्तेमाल करने करना चाहिए। बफेलो मिल्क जो है वो अवॉइड करना चाहिए। अगली चीज़ है कि शास्त्रों में बताया गया है कि पितृपक्ष में अपनी क्षमता के अनुसार चांदी के बर्तनों का प्रयोग करना चाहिए। अगर आपके पास सभी बर्तन ना हो तो कम से कम चांदी के ग्लास में पानी जरूर देना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में चांदी के बर्तन में पानी देने से पितरों को अक्षय तृप्ति होती है और भोजन के बर्तन भी चांदी के हो तो और भी श्रेष्ठ माना गया है। दोस्तों, इसके पीछे रीज़न ये है कि चांदी को सबसे शुद्ध और पवित्र धातु माना जाता है और इसीलिए पवित्र बर्तनों में पितरों के निमित्त भोजन अर्पित किया जाए, इसीलिए चांदी के बर्तनों का इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। अगली चीज़ है कि श्राद्ध कर्म में ऐसी मान्यता है कि श्राद्ध कर्म के वक्त ब्राह्मण को भोजन करवाते समय परोसने के बर्तन आप दोनों हाथ से पकड़कर आपने लाने चाहिए। एक हाथ से लाए गए पात्र से परोसा हुआ भोजन राक्षसों को जाता है। दोस्तों, बेसिकली अगर आप ध्यान देंगे तो जब हम दोनों हाथ से थाली पकड़ते हैं तो उसमें परोसने में बहुत सम्मान का भाव नज़र आता है और जब एक हाथ से थाली को रखा जाता है तो उसमें किसी तरह की सम्मान की भावना का एहसास नहीं होता है। और श्राद्ध कर्म के लिए जब या किसी और के लिए भी नॉर्मल भी आप किसी का भोजन परोसें तो पूरे सम्मान के साथ परोसें और दोनों हाथ से जो पात्र है, थाली है, उसको दोनों हाथ से रखें, उसमें एक सम्मान का भाव आ जाता है।
इसके अलावा श्राद्ध में शास्त्रों में ये भी बताया कि ब्राह्मणों को लेकर भी कुछ नियम है। अब श्राद्ध कर्म का जो भोजन जो ग्रहण करते हैं उन ब्राह्मणों के लिए ऐसा नियम है कि ब्राह्मण को भोजन मौन रहकर एवं बिना व्यंजनों की प्रशंसा किए करना चाहिए, क्योंकि पितर तब तक ही भोजन ग्रहण करते हैं जब तक ब्राह्मण मौन रहकर भोजन करें। इसीलिए जब आप भोजन परोसे उसके बाद ब्राह्मण से किसी तरह की वार्तालाप ना करें। इसके अलावा जो पितृ शस्त्र आदि से मारे गए हैं उनका श्राद्ध कर्म मुख्य तिथि के अतिरिक्त चतुर्दशी को भी करना चाहिए, इससे वे प्रसन्न होते हैं। और दोस्तों ये श्राद्ध कर्म जो होता है वो गुप्त रूप से करना चाहिए। आपके द्वारा किए गए पिंडदान पर किसी की भी दृष्टि नहीं पड़नी चाहिए। दोस्तों वास्तविकता में ये होता है कि जिन व्यक्तियों की मृत्यु न होकर हत्या की गई हो, ऐसे व्यक्तियों का श्राद्ध जो है वो चतुर्दशी को भी किया जाता है और इसे गुप्त इसलिए रखा जाता है ताकि लोगों में ये चीज़ ना फैले कि इस व्यक्ति की हत्या हुई, इसलिए इसे गुप्त रूप से ही जो है tarpan का कार्य या श्राद्ध कर्म बहुत ही गुप्त रूप से किया जाता है। इसके अलावा Pitru Paksha में अपने पूर्वजों का जब श्राद्ध है वो सदा अपने ही घर में आपने करना चाहिए, फिर अपनी ही भूमि में ही करवाना चाहिए। दूसरे की भूमि पर श्राद्ध कर्म नहीं करना चाहिए। वन, पर्वत, तीर्थ स्थान या मंदिर दूसरे की भूमि में नहीं माने जाते, क्योंकि इन पर किसी का स्वामित्व नहीं माना गया है। अतः इन स्थानों पर आप श्राद्ध कर्म कर सकते हैं। यानी कि कोई ऐसी दशा है कि आप अपने घर में नहीं हैं, तो ऐसी दशा में आप किसी मंदिर में जाकर आप श्राद्ध कर्म कर सकते हैं, लेकिन किसी रिश्तेदार के यहाँ पर या किसी दोस्त के यहाँ पर जाकर आपने कभी भी श्राद्ध कर्म नहीं करना चाहिए। इसके अलावा Pitru Paksha में श्राद्ध करते समय यदि कोई भिक्षुक आ जाए तो उसे आदरपूर्वक भोजन करवाना चाहिए। जो व्यक्ति ऐसे समय में घर आए याचक को भगा देता है उसका श्राद्ध कर्म पूर्ण नहीं माना जाता, उसका फल नष्ट हो जाता है। शुक्ल पक्ष में रात्रि में और ऐसे दिन जब दो तिथियों का योग एक ही समय हो रहा हो तथा अपने जन्म दिवस पर भी कभी भी श्राद्ध कर्म आपने नहीं करना चाहिए। धर्म ग्रंथों के अनुसार शाम का समय राक्षसों के लिए होता है। ये समय सभी कार्यों के लिए निंदित है, अतः शाम के समय कभी भी श्राद्ध कर्म आपने नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बहुत सी कुछ चीज़ें हैं जो श्राद्ध कर्म में जरूरी होती है। Pitru Paksha में जब श्राद्ध में आप करने जाएं तो गंगा जल, दूध, शहद, कुशा, तिल इत्यादि बहुत ही ज़रूरी माने गए हैं। केले के पत्ते पर श्राद्ध का भोजन आपने नहीं परोसना चाहिए। सोना, चांदी, कांसे या तांबे के पात्र उत्तम माने गए हैं। इसके अभाव में पत्तल का उपयोग आप कर सकते हैं, लेकिन केले के पत्तों का इस्तेमाल आपने नहीं करना चाहिए।
और जब श्राद्ध के लिए जब आप भोजन बनाएं तो पितरों की पसंद का भोजन दूध, दही, घी और शहद के साथ अन्न से बनाएं और पकवान जैसे खीर आदि आप बना सकते हैं। इसलिए ब्राह्मणों को ऐसा भोजन कराने का विशेष ध्यान रखें। तैयार भोजन में से गाय, कुत्ता, कौवा, देवता और चींटी जो पंच बलि होती है उनके लिए आप भोजन का थोड़ा हिस्सा ज़रूर से निकालें और इसके बाद हाथ में जल, अक्षत, फूल और तिल लेकर ब्राह्मणों से आप संकल्प लेकर जो है tarpan का कार्य संपन्न करें। और साथ ही ध्यान रखें, ये सब कर्म करते वक्त आपका मुख जो है दक्षिण की तरफ होना चाहिए। Pitru Paksha में कुत्ते और कौए के निमित्त निकाला गया भोजन कुत्ते और कौवे को ही कराएं, किंतु देवता और चींटी का भोजन गाय को भी आप खिला सकते हैं। इसके बाद ही ब्राह्मणों को भोजन कराएं। पूरी तृप्ति से भोजन कराने के बाद ब्राह्मणों के मस्तक पर तिलक लगाकर यथाशक्ति कपड़े, अन्न और दक्षिणा का दान करके आप आशीर्वाद प्राप्त करें। इसके बाद जो है आपने भोजन कराने के बाद ब्राह्मणों को घर के द्वार तक पूरे सम्मान के साथ विदा कराना चाहिए। ब्राह्मणों को भोजन के बाद घर के द्वार तक आपने छोड़ कर आना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ब्राह्मणों के साथ साथ पितर लोग भी चलते हैं। ब्राह्मणों के भोजन के बाद ही अपने परिजनों, दोस्तों या रिश्तेदारों को आपने भोजन कराना चाहिए। दोस्तों, बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन अनायास ही हम कुछ चीज़ें हैं जिनका ख्याल नहीं रखते हैं। तो आपने अगर आप चाहते हैं कि आपको श्राद्ध कर्म का पूरा फल मिले, आपके पितरों के निमित्त जो कर्म कर रहे हैं उसका पूरा फल उन्हें मिले, तो इसके लिए आपने इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। और बहुत से घरों में दोस्तों ये त्रुटि ज़रूर से होती है कि जब ब्राह्मण भोजन कर रहे होते हैं तो उनसे बातें करते रहते हैं और उस दशा में ब्राह्मण भी आराम से उनसे गॉसिप करते रहते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आप श्राद्ध कर्म का कार्य कर रहे हैं तो बड़ी ही श्रद्धा के साथ करें और बहुत ही शांत मन से और मौन रह के आप इस कार्य को आपने संपन्न कराना चाहिए, ताकि आपके पितरों का आशीर्वाद आप पर सदा बना रहे। दोस्तों, अगर आपके घर में भी पैसों को लेकर टेंशन है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, बच्चों की शादियां नहीं हो रही, कोई भी जो काम सोच रहे हो वो काम नहीं हो रहा, तो ये सब बेसिकली पितृदोष के लक्षण हैं। इन पितृदोषों से कैसे निजात पाएँ, इसके बहुत सरल से उपाय हैं। ये इन सब के वीडियोस आपको ऑलरेडी Apna Desh चैनल में आप सर्च कर सकते हैं कि पितृदोष के लिए आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं, कौन सा मंत्र है जो आपने बोलना चाहिए ताकि अगर आपके घर में भी पितृदोष है तो आपको मुक्ति मिल सके। और दोस्तों, अगर आपके घर में क्या समस्या आप कमेंट करके बता सकते हैं।